ऐसा साप जो आप देखते तो हर चीरिया घर में हूँ, ऐसा साप जो रात को ऐसी आवाजी निकालता है, ऐसा साप जिससे हजारों लोगों की मौत हुई है, साप जो रेगिस्थान में पाये जाता है, इन सब के बारे में अगर आप कुछ जानना है तो आप हमारे साथ बने र में वीडिो को अनक्र देखिएगा भार्त का सबसे जहरीला साथ the Indian Kobra सबसे जहरीला साफ अगर भारत में कोई पाया जाता है तो वे इंडियन कोब्रा है इंडियन कोब्रा भारत के एलावा कई आसपास के डेस्ट में ही पाया जाते हैं जैसे मांगलादेश, पाकिस्तान, नेपाल यहां भी पाया जाते हैं। इंडियन कोब्रा से इन लोगों को डर्ना चाहिए पर ऐसा नहीं है। भारतियों लोग इस साथ की पूजा करते हैं। इस साथ की एवरिज लिविंग 24 साल की है। भारत की करनातक शहर में सबसे जादा इंडियन कोब्रा पाया जाते हैं। अगर इस साथ किसी इंसान को काड़ दे तो उसकी मौद साथ मिनिट के अंदर-अंदर हो जाती है। अगर उसको एंटी दोज टाइम पर नहीं दिया जाय है। इस साथ से हर साल बेहद लोगों की दर्दनाग मौत हो चुकी है। इसका नाम सी स्केल वाइपर रखा गया है। इसकी लंबा ही 40-80 cm के अंदर होती है। भारत के राजस्थान शहर में सबसे जादा पाया जाता है। खुले मेदान में रास्तों में पत्थरों के पीछ इसे रहना जादा पसंद होता है। यह साथ कोब्रा के तरह 24 साल तक जीवित रह सकता है। बहुत जल्दी रियक्ट करने वाला यह दुनिया का सबसे खतरना को एग्रेसिव सापों में पाया जाता है। यह अपनी पूरे शरील को एस शेप में तब्दील कर देता है। 24 गं पाया जाने वाला सबसी पुराना साप दर रसल वाइपर है। भारत के अलावा यह श्रीलंका पाकिस्तान मयानमार में भी पाया जाता है। 1726 से 1805 तक इस सापका नाम पैटिक रसल वाइपर रखा गया था। यह सापकी लंबा ही चार फीट तक होती है। यह सापका दिखा साप सहर में यह साप जादा पाया जाता है। ऐसा कोई परिणाम नहीं पाया गया कि इस सापके कापने से कितनी देर में एक इनसान की मौत हो जाती है। काले हीरे जीसी आँखे पर खतरनाग लंबाई 40-80 cm के बीच भारत महराष्ट में सबसे ज़्यादा पाये जाने वाला साप 25 करिनेटिस नहीं के पेंटू यह डेजर्ट में रहना बहुत पसंद करता है। यह साप जो जहर उगलता है उसका नाम एकिरियम है। 2000 से 2019 तक इस साप के काटने से 1.2 मिलियन डेथ रिपोर्ट सामने आई है। यह साप ज़्यादार रात में बहार आते हैं और सुबह तक आराम करते हैं। इस साप का बीईवियर कुछ हट तक रसल वाइपर जैसे ही है। सन 1801 में इस साप की खोज की गई। यह साप बंगाल की खुबसूरती है। जरता बेस्ट बंगाल ने पाया जाते हैं। इनके एवरेज लंबा ही 165 सेंटी मीटर तक है। भारत में सबसे लंबा तक जहरीला सापकों में सबसे ज़्यादा अवल में यह पाया जाता है। रात में अगर कोई आपको आवाज सुनाई दे तो आप समझ लिजेगा कि यह बंगूरे साप है। यह इनके खुश होने का जरिया है। रात में ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं। सीलंका के अरवनपूरंग में 210 से ज्यादा फार्मर्स की मौत इस साप की कातने के वचे से हुई है। इस साप के अंदर